मुखेरी गंज मुहले में एक तुकान में धामाके के बाद लभग दर्जन भड़ से जादे लोग खायल हो जाते है साथ लोगों की अब तक मौद की भी सूचना आ चुकी है मरने वालों की संख्या बढ़ भी सकती है लेकिन जो लोग अस्पतालों में भरती हैं उनका बहतर उप्चार हो इसके लिए स्थानी ये लोगों ने अपने अस्तर से मदद सुरू कर दी है एक तरफ जिला प्रसासंद लाइफ लाइफ लाइन हास्पिटल परिवार की तरफ से हर घायलों को बीस भी सजार रूपए की अर्थिक सहायता प्रतार की गई इस सहायता को देने का मकसद के वलिया था कि वह अपना बहतर उप्चार करा सके ताकि उप्चार के आभवाव में किसी की मौत नहों सके दे इसने इलाज में किसी भी तरह की दिक्कत ना है इसलिए अब लोगों द्वारा उन्हें अपने पास से धन दे करके उनके इलाज और बहतर स्वास्त की कामना की जा रही है इसी क्रम में जिला प्रसासन और लाइफ लाइन हॉस्पिटल के मैनेजिंग डिरेक्टर डॉक्टर नगत धनरासी प्रदान की गई जिन में रेटकरास सोसाइटी के तरफ से 25-25,000 रुपए और लाइफ लाइन हॉस्पिटल के तरफ से प्रते गायलों को 20-20,000 रुपए की मदद की गई जिला प्रसाइटी के तरफ से 25,000 रुपए च्छाय गायलों को दिये जा रहे हैं और ये लाइफ लाइन हास्पिटल के तरफ से जो है ये 20,000 रुपए ये जो गंभीर रुप से गायलों जिनकी इस्थिती आर्थिक इस्थिती बहुती खराब है उनको इलाज के खर्च के अगर कोई उसको दूर किया गया है फिर भी ऐसा कुछ पाय जाता तो उसको देखा जाएगा उसमें कल जो था कि वारा लोग वहां गायल थे और पांच की मौत हुए थी आज जो है दो लोग और उसमें से उसकार कर गया है कितने गायल है जिसका जिले में उच्चा हो रहा है और बाहर कितने है कुछ लोग यहां पर इलाज हो रहा है कुछ लोग बनारस हैं बाहर गए है